कार्रवाई करो।
Kanpur Dehat के मड़ौली गांव में 13 तारीख को हुए अग्निकांड की आंच कम होती सी दिखने लगी थी। ऐसा लगने लगा था कि अन्य मामलों की तरह ये मामला भी राजनीतिक पार्टियों और सोशल मीडिया के लिए एक एजेंडे की तरह आया और चला गया कि तभी पीड़ित परिवार की तरफ से एक चौंकाने वाला बयान सामने आया। पीड़ित शिवम दीक्षित ने पुलिस की कार्रवाई और जांच पर गंभीर सवाल खड़े किए। शिवम दीक्षित ने आरोप लगाया कि घटना की जांच में मुर्दों का भी बयान दर्ज किया जा रहा है। शिवम दीक्षित का कहना है कि जो व्यक्ति 10 साल पहले मर चुका है उसको भी जांच का नोटिस भेजा गया है।
ये जांच चल रही है, इसमें एक मतलब मुझे किसी ने बताया हुआ है कि एक रामनारायण दीक्षित हैं जो हमारे ही परिवार के हैं और वो उनको मरे हुए 8 से 10 साल के आसपास हो चुके हैं और उनसे भी पूछताछ चल रही है।
हम्म।
तो मरे हुए आदमी से किस प्रकार पूछताछ हो रही है, कैसे हो रही है, ये तो मुझे पता नहीं। और इसलिए थोड़ा सा लगता है कि जांच में क्या हो रहा है, किस तरीके हो रहा है, और समझ में मुझे नहीं आ रहा है कि
जी, कैसे पता चला कि उनसे पूछताछ हो रही है?
जी मेरे पास एक कागज़ आया हुआ था, इसमें लिखा हुआ था कि 14 तारीख को जो हमारा घर गिराया गया था उसमें नोटिस दिया गया है और उसमें वो मतलब उनके साइन है, सिग्नेचर है राम नारायण दीक्षित, जो कि मरे हुए 8 से 10 साल हो गई।
किनके?
तो मुझे लगता है या तो कि उस लेखपाल के पास या SDM के पास जिसने ये कार्रवाई कराई थी उसके पास कोई ऐसा मैजिक या ऐसी कोई शक्ति है जो भगवान के पास से उस आदमी को यहाँ लाता है, उसके बाद जब वो ये कार्रवाई हो जाती है उसके बाद फिर से ऊपर भेज देता है। तो ये पता नहीं कैसे उसने किया है, क्या किया है, ये मुझे तो नहीं पता। और अगर नहीं आप मतलब ये सब मानते हैं तो ये उनके ही लड़के हैं, बुत्तन दीक्षित या वीरन दीक्षित, आप उनसे पूछ सकते हैं कि उनके पिताजी जीवित हैं या नहीं जीवित
तो ये नोटिस कब दी गई है आपको?
हैं। ये उनको नोटिस दी गई है 18 तारीख को, ये 18 फरवरी को।
ये उनको कब दी गई है? तो ये किसने दी है नोटिस?
ये कोई
हाँ बताओ।
कानून गो थे, सॉरी वो कानून गो नए आए हुए उन्होंने दी थी जी।
उन्होंने दी है। क्या क्या पूछताछ के लिए बुलाया गया था?
पूछताछ के लिए उन्हें माती बुलाया गया है, इसलिए वही तो मरा हुआ आदमी कैसे पूछताछ में गया, इस चीज़ पे मुझे भी बड़ा डाउट हो रहा है।
तो आप कैसे जाएंगे वो जब है नहीं, आप बता रहे हैं।
और किस तरीके से वो जाएगा या उसे ऊपर से वो भी बुलाएंगे जैसे
क्या जो जांच हो रही है, क्या कैसे क्या हो रही है?
अब उस जांच का यही तो मैं भी थोड़ा डाउट हो रहा है कि इस जांच पे कैसे मैं भरोसा करूं या क्या करूं कि जिस पे जो मरा हुआ आदमी जीवित हो रहा है।
तो क्या कहना चाहते हो आप?
मैं यही कहना चाहता हूँ कि इस जो भी जांच प्रणाली हो रही है इसको थोड़ा सही तरीके से की जाए और जो मरे आदमियों से पूछताछ किस तरीके हो रही है इस पर थोड़ा शासन भी ध्यान दे।
बता दें कि Kanpur Dehat जिले के रूरा थाने इलाके के मड़ौली गांव में कथित तौर पर अतिक्रमण विरोधी अभियान के तौर पर जब बुलडोजर की कार्रवाई की गई, उसी वक्त एक महिला और उसकी बेटी ने अपनी झोपड़ी में कथित तौर पर खुद को आग लगा ली, जिससे दोनों की मौत हो गई। घटना के बाद प्रशासन, डीएम, एसडीएम, लेखपाल, कानूनगो सभी सवालों के घेरे में आ गए। मामला इतना तूल पकड़ लिया कि शासन ने जांच के लिए 2 एसआईटी टीम गठित कर दी। एक सप्ताह में जांच रिपोर्ट सौंपने की बात भी कही। एसआईटी अभी भी मामले की जांच कर रही है। देखना होगा कि मामले में आरोपियों को कब सजा मिलेगी। Kanpur Dehat से सूरज सिंह की रिपोर्ट, Kanpur Tak.